हलो दोस्तों मैं हूँ DSK और आप लोग देख रहें DSK डोक्स आज जो मैं डिसक्स करूँगा वो तो आप सबको पता ही है कि मैं कपिल शर्मा की शो का रीविव करूँगा यह अलग बात है कि उनके पर्सनल लाइफ में कुछ इस्यूस रहे हैं जिसके वजह से उनके शो पीच में बंद हो गए लेकिन कपिल शर्मा ने एक छोटे से गैप के बाद चोटे से ब्रेक के बाद टीवी पर वापस से कमबैक कर लिया है और उनका फर्स्ट अपीज़ोड और हो गया कल रात को जिसमें की अजय देवगन भी आय थे यह शो कैसा रहा कैसा नहीं रहा इसके बारे में टीटेर में बात करेंगे सो बगया टाइम वेस्ट किये आए शुरू करते हैं रीव्यू ऑफ फेमिली टाइम विद कपिल शर्मा अपनी टीम के साथ वापस से सोन अपनी के मुकाबले काफी नीचे रहा आपको याद होगा जिब कपिल शर्मा ने सोने टीवी पर अपने डेबी किया था कपिल शर्मा शो के साथ उनकी पूरी टीम आय थी शारो खान भी आय थे वह एपिसोड काफी ज़्यादा काफी ज़्यादा जबर्स टी आर्पी मतलब हसी के ऐसे फनकार मौझूद है उसके बाद खुद कपिल शर्मा ने अपने शो को कॉमेडी शो नहीं बलकि एक गेम शो का नाम भिया यहाँ गेम शो जहां पर की ओडियेंस कुछ पंटास्पर पाडिसिपेट करेगी काफी बड़े-बड़े प्राइसेस हैं वाशिं कि कपिल शर्मा में यह बात तो है और यह बात कोई जुटला नहीं सकता कि वह एक सीधी सिंपल बात को भी फनी वे में प्रेजेंट करते हैं और लोगों को हसी आही जाती है चाहे आप उनका कलर्स टीवी पर शो आता था कॉमेडी नाइट सुट कपिल यह पर सोनी पनाया कपिल शर्मा शो जिस अंदाद में वो और यह बात करते थे वही अंदाज हमें अब भी दिखाई दिया चाहे खुद के उपर जोग्स क्रेक करना हो चाहे ओडियेंस में किसीने सवाल पूछा उसी की क्लास लेकर उसी के उपर जोग बना देना इस फन में कपिल शर्मा को मह पहारत हासिल है एंड जैसा कि मैंने का खुद के उपर जोग बना लेता है और कपिल शर्मा के जोग ऐसे हैं चाहे वह बेठा क्लासी बंदा हो या पान के दुकान पर बैटे मिश्राची सभी कपिल शर्मा की जोग के मूरीद है अब ये तो हो गई कपिल की कॉमेडी की ता होगा कितरा पहलु यह है कि उनकी कॉमेडी का स्टाइल वही रिपीटेटिव है आप उनका जब पहले के शोग देखिए उनकी पहले की कॉमेडी देखिए वही जोग से वही स्टाइल है वही अंदाज है अपनों पर जोग मानने का दूसरों को पर जोग मानने का वही सेम अंदाज यहां पर भी हमें दिखाई दिया यही नहीं शो को ग्लैमराइज करने के लिए नहाप एंट से लाई गई है जो कि आपको याद होका लाइफ होके पर शो आता था मेया एकमिन मैडम जिसमें की वो मैडम बनी थी बहुत बनी थी नो डाउट वो बहुत जादा खुबसूरत है और इस शो को चारचा लगा दिया है उन्होंने और जैसे कि कपिल अपने पुराने शोज में करते रहे हैं अपनी फीमेल को एक्टर्स के साथ फ्लेट करना मस्ती करना मजा करना च्छड़ चार अपने बंपर बनके वोल में कुछ नया पन नहीं है गाईस वही स्टाइल के जोक है वही आपने देखा ही होगा तीपक तीजोरी की घर पर अगर चोर आ गया तो उस पैसा नहीं मिलेगा क्यों अरे वह तीपक तीजोरी तीजोरी साथने के गया अब इस ट्याप के जोक सम काफी दोनों से सुनते हैं किकु शार्दा के मूझ से बट सिल यह पहला एपिसोर था अभी तो काफी लंबा सफर था एक अन्दार शो को और शो में अजय देगगण हाला कि को बहुत जादा आजय देगण दिखाई दिए हो ऐसा भी नहीं क्योंकि जैसा कि कपिल ने कहा इ ऐसा गेम शो हम टीवी बार पहले भी देख चुके हैं अब को याद होगा सब टीव पर आता था सक्थे रो सब जीतो एक काफी पहले शो आता था खुल जा सिम सिम सो उसी पैटन पर ये शो भी चल रहा है सो गाइस अब आती है मुद्दे की बात कि सोनी टीवी ने ऐसा क्य भी आ जाएगा जो की अकेर एक गेम शो है सो गाइस इन दोनों गेम शो का सोनी टीवी पर आना बैक टू बैक एक बात की तरह इशारा करता है अब आपने से कई लोगों को याद होगा कि 10 साल तक सोनी टीवी के पास IPL के राइट्स थे अब IPL के राइट्स चले जा शुके है स्टार नेट्वर्क के पास सो IPL को काउंटर करने के लिए और जादा से जादा लोगों को अपने चैनल की तरफ खीचने के लिए ये सोनी टीवी की एक स्ट्रेडिजी है उन्होंने दोनों गेम शोज दसकादम एं फैनली टाइम विद कपिल शर्मा इस फॉर्मेट से ड अपिल में होगा ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि कपिल का शो हो या पिर सर्माथा लेकर आरवाले दसकादम ये वीकेंड के शोज होंगे एंड वीकेंड पर हम सब जानते हैं कि आई पील में वीकेंड पर जबरदस मुकामले होते हैं सेटरडे संडे को दो-दो मैचेस हो होते हैं और बड़ी तगड़ी कीवों के बीच होते हैं तो आई पील को काउंटर कहने के लिए सोनी डीवी की ये स्ट्रेडिजी कितनी कामकार होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन अगर मैं अपना परस्तल पॉइंट दूँ कपिल शर्मा के इस नए शो के बा अपनिंग एपिसोर्ट में वो मिस्टर अरोडा बनके आ जाए या अलग-अलग गेटप में कपिल शर्मा खोड़ा है तो कुछ भी हो सकता है और सबको पता ही है कि कपिल शर्मा इस शो में कमबेक कर रहे हैं काफी ज़्यादा पॉब्लम्स रही है उनकी पर्सोन लाइफ म उसके बाद वापस से कमबेक किया है पहला एपिसोर्ट था इतना जादा अच्छा नहीं गया लेकिन बहुत बुरा भी नहीं गया लेकिन उम्मीद करते हैं कि शो जबर्दस हिट रहेगा क्योंकि जैसा कि मैंने कहा काफी ओडियल्स अच्छे गिफ्ट जीतने के लिए पा अप्रेल या साथ अप्रेल के आसपास शो का फर्स्ट लुक आने वाला है शो का नाम क्या होगा यह सारी टीटेल्स छे या साथ अप्रेल को रिवील करी जाएंगी ऐसा मुझे पता चला है एक खास सोर्स के तुरू सो काफी सारी बाते हैं जो अभी प्रिपरेशन के दौर कैसा लगा एंड कीव वाचिंग डेस की डॉक्स अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया दो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों से भी कराएंगे